दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका स्पीक Jee News पर। निजी स्कूलों द्वारा बिना वजह अनाप शनाप बस्तों के रूप में लादे गए बच्चों पर बोझ को सरकार ने कम कर दिया है। इसके लिए विगत वर्षों से कई तरह की कोशिशें हुईं। अंततः भारी बस्तों से नौनिहालों को छुटकारा मिल गया। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार अब पहली कक्षा से लेकर 10वीं तक के छात्र-छात्राओं का स्कूली बैग का भार उनके शारीरिक वजन के 10% से अधिक नहीं होगा। केंद्र सरकार के इस निर्णय को निश्चित रूप से क्रांतिकारी फैसला कहा जाएगा, क्योंकि बच्चे अब बस्तों के भारी बोझ से मुक्त होंगे। यह मांग बीते कई सालों से उठ रही थी। देश के अनगिनत शिक्षाविदों ने कई सालों से हुकूमतों को इस बाबत सुझाव दिए थे, पर पूर्व की सरकारों ने ज्यादा गौर नहीं किया। शिक्षाविदों ने बस्तों के बोझ के दुष्परिणामों से सरकारों को अवगत भी कराया, बावजूद कोई निर्णय नहीं लिया गया। खैर, देर आए दुरुस्त आए। अब पहली दूसरी कक्षा के स्कूल बस्ते का वजन डेढ़ किलो से ज्यादा नहीं रहेगा। तीसरी से पांचवी कक्षा तक के यह सीमा तीन किलो तक तय होगी। वहीं छठी व सातवीं कक्षा के छात्रों के बस्तों का बोझ सिर्फ चार किलो निर्धारित किया है। फिलहाल इतना वजन बच्चे आसानी से उठा सकेंगे। सवाल उठता है कि क्या निजी स्कूल इस फैसले को आसानी से एडमिट कर सकेंगे या फिर अपने पुराने मनमाने ढंग का इस्तेमाल करेंगे। बस्तों के बोझ ने बच्चों को कितना नुकसान पहुंचाया शायद बताने की जरूरत नहीं। रीढ़ की हड्डियां कमजोर होने के साथ-साथ वह कई अन्य बीमारियों से भी घिरे। जो बच्चे जन्म से कुपोषित रहें वह बस्तों का भार उठाने में शुरू से असक्षम ही रहें। अब बस्ते के बोझ के विकल्प पर सरकार ने डिजिटल व्यवस्था पर ज्यादा जोर दिया है। नई शिक्षा नीति में एक और अच्छी बात कही गई है, बच्चों को ज्यादा होमवर्क नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा प्रत्येक स्कूल में बच्चों के स्वास्थ्य की नियमित जांच के लिए प्रबंधकों को डिजिटल मशीनें रखने और समुचित साफ जल उपलब्ध कराने को कहा है। कई बार देखने में आया है कि स्कूलों में साफ जल की व्यवस्था नहीं होने से बच्चे दूषित पानी पीते हैं, जिससे उनका स्वास्थ्य खराब हुआ, जिससे कई बच्चे स्कूलों में ही बीमार हुए। जब उनकी रिपोर्ट आई तो पता चला कि गंदा पानी पीने से अस्वस्थ हुए। सरकार ने इस मुद्दे को गंभीरता से लेते हुए नई शिक्षा नीति में जोड़ा है। बहरहाल नई नियमों में सभी बातें व्यवहारिक सी लगती हैं। बस नियमों को सही ढंग से लागू करना स्कूलों के किसी चुनौती से कम नहीं होगा। शिक्षा के पूर्व नियमों पर किए गए शोध अध्ययन के आधार पर स्कूल बैग मानक भार को लेकर अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों की सिफारिश है।
और यह सार्वभौमिक तौर पर स्वीकार भी की गई। बड़े अध्ययन के बाद ही सरकार ने अंतिम निर्णय लिया है। अब देखना यह होगा नई शिक्षा नीति को कहीं निजी स्कूल प्रतिस्पर्धा के चक्कर में पलीता ना लगा दें। निजी स्कूलों में दिखावे की बड़ी होड़ रहती है। बिना वजह के पीरियड संचालित करना, अतिरिक्त क्लासें रखना, बिना जरूरत के सिलेबस बच्चों पर थोपना आदि। स्कूलों द्वारा भारी भरकम होमवर्क दिया जाता है, जिससे बच्चों के बैग्स का वजन बढ़ जाता है। हालाँकि सरकारी स्कूलों के बैग हमेशा से सीमित रहे हैं। ऐसा भी नहीं कि निजी स्कूल बस्तों के बोझ से होने वाली बीमारियों से अनजान रहें। खैर, इन सभी समस्याओं को छुटकारा देने के मकसद से ही केंद्र सरकार ने नई शिक्षा नीति को प्रभाव में लाने का बेहतरीन निर्णय लिया है। दरअसल नई शिक्षा व्यवस्था समय की मांग थी। केंद्र के इस निर्णय को हर कोई सराह रहा है। हालाँकि इससे कुछ निजी स्कूलों को आपत्ति है। उनका कहना है कि शिक्षा स्तर में गिरावट आएगी, लेकिन अब नए नियमों के तरह सभी स्कूलों को यह सुनिश्चित करना होगा कि बच्चे स्कूल में टाइम टेबल के हिसाब से ही पुस्तकें लाएँ और अनावश्यक किताबें और चीजें बच्चों के बैग में भर कर न लाएँ। बच्चों में स्कूलों से ही एक्सरसाइज और योग करने को प्रेरित करना होगा, जिससे वह शारीरिक रूप से फिट हों और एक्टिव हो सके। उम्मीद यही है सभी स्कूल नई शिक्षा नीति को अमल में लाएँ और उसका ईमानदारी से पालन करें। दोस्तों, हमारा यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारी खबर पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।